राधा अपने माता पिता की बहुत लाडली थी। तीन बड़े भाइयों की बहन जो थी, कोई भी चीज़ मांगने पर उसी वक्त सामने हाजिर हो जाती। पूरे घर में रौब था उसका। पूरे परिवार और नौकरों पर राजकुमारियों की तरह हुक्म चलाती थी। स्कूल में भी पूरा रौब था उसका। बड़े घर की लाडली जो थी वह। ऐसे ही उसने कॉलेज में दाखिला लिया। उसके ठाट बाट बड़ी गाड़ी में आना जाना, हर दिन नया फैशन देखकर हर कोई उससे दोस्ती करना चाहता था। थोड़े ही दिनों में उसके बहुत से दोस्त बन गए। पूरे कॉलेज में उसकी अपनी ही एक पहचान थी। इन दिनों उसके घर एक रिश्ता भी आया। खानदानी लोग भी थे और पापा की पुरानी जान पहचान भी थी उनके साथ। राधा के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं थी शादी की, पर फिर भी राधा ने हाँ कह दी, क्योंकि वह अपने परिवार से बहुत प्यार करती थी और वह जानती थी कि वह लोग उसका अच्छा ही सोचेंगे। लड़के का नाम राज था। राज काफ़ी पढ़ा लिखा और समझदार लड़का था। ससुराल वाले भी बहुत अच्छे थे। ससुराल में भी राधा की जगह वैसे ही थी जैसे कि मायके में। कोई भी कार्य राधा की सलाह के बिना नहीं होता था। सबकी लाडली बहू बन गई थी वह। फिर उसके घर में एक बेटे का जन्म हुआ, जिसका नाम राहुल था। राहुल राधा को जान से भी प्यारा था। पोता पाकर ससुराल वाले भी फूले नहीं समाते थे। राधा कभी कभी सोचती कि उसकी किस्मत कितनी अच्छी है, उसका हर अपना उसे कितना प्यार करता है। चाहे जीवन में कैसा भी समय आए, मेरे अपने हमेशा मेरे साथ हैं। मैं कभी अकेली नहीं हो सकती। कितनी खुशकिस्मत हूँ मैं, पर शायद राधा की खुशियों को उसकी अपनी ही नज़र लग गई थी। एक दिन वह मायके जाने की जिद कर बैठी। राज को बहुत काम था, लेकिन वह फिर भी उसे ले गया। रास्ते में उनकी गाड़ी एक अन्य गाड़ी से टकरा गई। राधा, राज और राहुल तीनों काफ़ी बुरी तरह से जख्मी हो गए। काफ़ी दिनों के इलाज के बाद राज और राहुल तो ठीक हो गए, लेकिन राधा पूरी तरह ठीक ना हो सकी। सर पर चोट लगने के कारण वह अपनी आँखों की रोशनी खो बैठी थी। अब राधा की किस्मत तो जैसे उल्टे पाँव चलने लगी। मायके वाले भी कुछ दिनों तक उससे मिलने आते रहे, फिर कभी कभार फ़ोन ही करके पूछ लेते कि अब कैसी हो। धीरे धीरे ये सिलसिला भी कम हो गया। ससुराल वालों की सहानुभूति भी कम होने लगी। घर में किसी को पास बैठने के लिए कहती तो जवाब मिलता, बहुत काम है, अब तुम भी तो हाथ बटा नहीं सकती। राज भी धीरे धीरे चिड़चिड़ा हो गया था। बस राहुल ही था उसके साथ, जिसके साथ वह हँसते खेलते उसका वक्त गुजर जाता। एक दिन राधा के हाथ से कुछ सामान गिर गया, जिसकी वजह से राहुल को हल्की सी चोट लग गई।
राधा के सास ससुर ने राहुल को उससे अलग कर दिया कि कहीं उसके ना देखने की वजह से बच्चे को कोई नुकसान न हो जाए। राधा अंदर से टूट चुकी थी। एक दिन उसने सबके सामने मायके जाने की इच्छा रखी तो राज उसे तुरंत मायके छोड़ आया, जैसे कि वह भी यही चाहता था। लेकिन राहुल को उसके साथ नहीं भेजा गया। राधा कभी राहुल से दूर नहीं रही थी, पर अपनी कमी के कारण उसने ज़्यादा बहस भी नहीं की। राधा को लगा कि वह तीन चार दिन वहाँ रहेगी तो थोड़ा हवा पानी बदल जाएगा, क्योंकि वह कितने दिनों से कहीं भी बाहर नहीं गई थी। घर वाले भी इतने दिनों बाद उसे देखकर कितने खुश होंगे। राधा के घर पहुँचने पर सब लोग बहुत खुश हुए। खाने में सब कुछ राधा की पसंद का ही बना था। उसने मम्मी, पापा और अपने भाई भाभियों से दिल खोल कर बातें की। उनके छोटे छोटे बच्चे भी बुआ के साथ घुल मिल गए थे। रात को सोने के वक्त जब वह कपड़े बदलने लगी तो उसे पता चला कि उसका बैग तो बहुत भरा हुआ है और वह सब कुछ समझ गई थी। वह बहुत उदास हो गई। कुछ दिनों तक तो सब कुछ ठीक रहा, फिर जैसे सब बदलने लगा, सबका व्यवहार बदल रहा था। वह लोग जैसे थक चुके थे उससे। सब लोग घुमा फिरा कर पूछने लगे कि राज कब आ रहा है उसे ले जाने। वह बहाना बना देती, जबकि वह जानती थी कि उस घर में अब उसके लिए कोई जगह नहीं है। राधा से चलते वक्त कुछ न कुछ नुकसान हो जाता था। थोड़ी बहुत टोका टाकी उसे सुनाई देती तो वह टाल देती थी। एक दिन उसके हाथ से लगकर एक कीमती फूलदान टूट गया और छोटी भाभी ने घर में बहुत हंगामा मचाया। राधा के माता पिता रोज रोज के झमेले से तंग आ गए थे। उन्होंने राज को खुद से फोन कर दिया और राधा को अपने घर ले जाने के लिए कहा। राज राधा को अपने घर ले गया। राधा को अपने परिवार वालों से यह उम्मीद ना थी। जिस राधा के कहे बिना घर में एक पत्ता भी नहीं हिलता था, उस घर के लिए वह अब बोझ बन चुकी थी। राज के साथ ससुराल आते वक्त वह बहुत खुश थी कि वह अपने घर जा रही थी, अपने जिगर के टुकड़े राहुल के पास। परंतु यह खुशी भी कुछ पल की ही थी। सारा बंदोबस्त पहले से ही किया हुआ था। राधा को सीधे ऊपर वाले कमरे में पहुंचा दिया गया। राहुल से दूर रहने की सख्त चेतावनी भी दी गई और एक काम वाली लता को उसकी जिम्मेदारी सौंप दी गई, जो उसके खाने पहनने जैसी जरूरतों को ध्यान रखती। राधा ज्यादातर चुप ही रहती, कभी-कभी काम वाली लता से थोड़ा बतिया लेती थी। उसके जरिए राहुल का पता चल जाता था। और अंत में सबकी लाडली बेटी और बहू सबके लिए लाडली से बोझ बन चुकी थी। यही जीवन की असली सच्चाई है।